आखिर कुनो नेशनल पार्क में ही चीतों को क्यों बसाया गया नाम्बिया से चीतों को लाकर भारत में बसाने के लिए भारत के कई जंगली इलाकों का सर्वे किया गया इसमें से कुनो नेशनल पार्क को सबसे बहतर विकल्प मानकर इस पर गहन अध्यान शुरू कर दिया गया साउथ अफरिका के इंडेंजेड वाइल लाइफ ट्रस से डॉक्टर विलसेंड वांडे मर्ग कुनो के दोरे पर आएं साथ में वाइल लाइफ इंडिया के वाइबी जाला इन दोनों एक्सपर्ट ने मिलकर हैबिटेट पर इस्टडी की और इसे अफरिका के चीतों के रहने के लिए सही ठाराया इनके कुछ कारण इस परकार है पहला नाम्बिया की तरही कुनो नेसनल पार्क का जलवायू है गर्मियों में तापमान 35 से 40 डिगरी तक पहुँच जाता है यहाँ तापमान ना जादा ठंडा ना जादा बारिस और ना ही उमस होती है दूसरा चीतों को उची घास वाले मेदानों में रहना पसंद है क्यूंकि ऐसी जगा पर वो तेजी से दोड़कर सिकार असानी से कर लेते हैं और यह घने जंगलों में संभव नहीं है सबसे अधिक सिकार ये चीतल और हिरन की परजाती का करना पसंद करते हैं और यहां उनकी संख्या काफी है इनके अलावा चीते सांभर, निलगाय, जंगली, सुर, साही, भालू, सियार जैसे जानवर का सिकार कर सकते हैं